आप सभी को आज भार्तिय गंटर्द्रश के जभत्र में दिवस पर स्वागत है अफिरंदन है धेरो शुब कामना है और बढाईया है मित्रो आज पूरा देश जब गंटर्द्र दिवस उट्योहार के रूपे मनाते हुए उल्लास प्रकट कर रहा है बिफिन कार्ज क्रब हो रहे हैं हमारी उपलब्धियों की गाथाएं गार्ज जा रही हैं भारत जिस प्रकार विकास के बार्ग पर बढ़ता हुआ आज विश्व गुरु के बद पर आसीन होने को तक पर है उस आलोक में आज के गंटर्द्र दिवस का कुछ महत्त और बढ़ जाता है भारत लोक तंतर की जर्णी है भारत ने एक सभेता का जो मार्ग पूरे बिश्व का दिखाया आज उस पर पूरा बिश्व चल रहा है और कोई आस्चर नहें कि आज हम अपनी उप्लब्धियों के दुवारा उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां से हम पूरे संसार में अपनी सफलता का पता का लहराने में सफल रहा है लेकिन मैं इस उसर को उन जो जो सभी बाते हैं जिसकी चर्चा हुई और हो रही है भाशनों और लिखों से अलग कर फुप्लब्धियां अपने जगा है हमारे लक्ष अपने जगा है विकास सब कर रहे है कोई शक नहीं है लेकिन हम उस तत्थ की ओर दिश्टिपात करें और चिंतन मरंग करें जिस्तों कल हमारे मानी नहीं राश्पती द्रौपती गुर्मून ने जिन्नित किया उन्होंने भी उप्लब्धियों की चर्चा करती तो की लेकिन अपने राश्पत्रमून में यह बताना नहीं भूली कि भारत आज भी महात्मा गांधी के आदर्शों को प्रूंतव प्राप्त करने में सफल नहीं हो पाया है उनके शब्द जरूर अलग है लेकिन तरह गौर करें और क्या करते हैं गांधी के सरोदे के आदर्शों को प्राप्त करना अभी बाकी है और बिश्यों की सबसे पुरानी जीवन सब्धेता के रुप में स्थापीत भारत क्या सचमच उन लक्षों को प्राप्त कर चुका है जिसकी कल्पना हमारे आजादी के बहादरो रुकी थी जो कुर्बानिया दी थी और आपने जो आजादी प्राप्त की आज हम आजादी के शुर्ण जियंती शुर्ण काल से गुजर रहे हैं यह तो खुशी के बात है प्रसंसा के बात है उव्लास के बात है लेकित जमीनी अस्तर पर जो एक हकीकत है जो इसकी योल इशारा कल हमारी राश्पती महुदया ने किया उस पर पिछार कर यह बस सही ह आधर्शो के मार्क पचलते हुए जो हमने कल्पना की थी कि अंतिम बक्तिक अंतिम ग्रतिक डख हमारी सारी उजनाओं का लाह मिलेगा उसके उठान के बात की जाएगी गरीबी दूर होगी रोटी कपड़ा और मकान के नारी कई बार गुंजिया सिख्षित बिरोजगारों के लिए रोजगार और अन्य जो सफी बिरोजगार है उनके लिए रोजगार की बाते की गई बिज्ञान के छेत्र में हमारी बहान उपलब्धिया वैश्विक अस्तर पचिनित हो चुकी है शिक्षा के छेत्र में भी हमने उपलब्धियों के अमबार लगाए है बावजूद इसके एक सवाल बार बार उमड़ता है दिल को पीड़ा पहुंचती है हम चिंतर मनन को बाद्धि हो जाते हैं कि बावजूद इनसावी उपलब्धियों के आज 75 साल बाद भी सरकार को यह दावा क्यों करना पड़ता है कि हमने करोड़ों लोगों को मुफ्त में भोजन कराया यह बहुत ही बीड़दायक खबर है यह कोई उल्लास वाली खबर नहीं है आपने भोजन कराया अची बात है लेकिन ऐसी इस्ठी की क्यों बरकरार है आज भी हमारे देश में करोड़ों लोगों के क्यों रह रहे हैं सवाल यह है आज भी शिक्षित बेरोजगारों की बड़ी फोज फोज खड़ी है आज भी हमारी योजनाओं का लाव जिस पंक्ति के अंति म्रक्ति की बात की जरी वहां नहीं पहुँच पारी यह एक कड़वा सच है यह कड़वा सच है और जो मौजूद है जो हमें व्यतित करता है हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हमसे चू कहां हुई है आज गंचल दीवस के औसर पर एक निश्पक चिंदन करें और देर सही सही आज हम संकल पलें और हमसे मतलब है चुकि इन सबों को रिम्टरा सरकारी अस्तर पर करना है सरकार संकल पलें और चारिक भाशनों प्रसंसाओं उपलब्ध्यों की चर्चा को छोड़ दें आप उकरें लेकिन उस से इतर उन करोडों गरीबों उन करोडों बेसहारा लोगों की सह में सोचें जो भारत के सम्मानित नागरिक हैं क्या उन्हें वह औसर मिल रहा है उन लापों से उन्हें भी आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है सरकार योजनाय बनती है नहीं होता है विवार का अस्तर पढ़ाब जाएंगों तो नहीं होता है ऐसा क्यों इसमें एक और जो बहुत पूंटत्थ है वह यह की सरकार योजनाय बनाती है क्रियावन के दिशा में उनकी कई एजनसिया है वो उन्हें क्रियावनित करती है लेकिन अगर उसका पिक्षित लाव वंचितों को नहीं मिल पा रहा है तो उसका सबसे बड़ा कारण है सामाजिक भागीदारी का अभाव ध्यान रखें सरकार अपना काम करेंगे सरकार यह जन अन्हे लोगों के विच्छी मेदारी होती कि वो सुनिश्चीत करें कि उस उन योजनाओं का लाव उन कल्यानकारी योजनाओं का लाव आन जंदा को वंचितों को मिल पाए यह कैसे होगा मैं यहाँ यह बताना चाहूंगा बलकि भी रिच्छा है हम गंतरद दिवस के औसर पर घर-घर में जंड़ा फ़राने की बात करते हैं पिछली सुत्रदद दिवस के औसर पर प्रते घर में तिरंग लह रहा है गया था हमारे प्रथान मंत्री नरिद मोदी का आमान था और हमान किया था फिक घर-घर में तिरंगा लोगों आगे गंतंत्र दिवस के दिन जिस दिन हमने अपने लिए सम्विधान को सविगार किया था, जिस सम्विधान गंत्रगत आजाद भारत आगे कदम दाल कर रहा है, जिस सम्विधान ने आम नागरिकों को उनके अधिकार दिये हैं, उनकी चर्चा दे लिए है, जो सम्विधान रोटी, कपड़ा और मकान की गारंटी देता है जो सम्विधान समानता के अधाधार पर सभी को उचित आउसर देने के प्रण करता है वह सम्विधान वह पवितर समधान जिसे बारबा कहा गया कि वह हमारे लिए गीता संद्रिश पवितर से तो वह सम्विधान जिस प्रकार घर-घर में तिरंगा पिछले सुक्ता दिवस्क अपनाया गया तो उस सम्विधान की एक-एक प्रती प्रतेक घर में क्यों नहीं है यह सरकार को सुनशित करना चाहिए कि प्रतेक नागरिक के घर में समिधान के एक प्रती मौझूद रहे ताकि वर समिधान का अध्यांड कर नक्यवल अपने अधिकारों की जानकारी ले से के बलकि अपने करते अपने दाइत और अपने जमिदारी से भी परचित हो सके उस पर भाशन होते हैं लेक छपते हैं सोतिनता दीवश गंजनत दीवश परव भाशनों का अमबार सामने आता है निता अभिनता सामने आते हैं गुणगान करते हैं लेकिन यह एक सच्चाई है कि आज भी भारत का वह वंचित वर्ग जिसके नाम पर वोट की राजनी की जाती है जिसे लुखाने के लिए अनेक वादे किये जाते ही उजनाय बनती हैं जिनके घर पर जिनके द्वार पर रोटी पहुँचाने की बात की जाते हैं दावे की जाते हैं वह वर्ग आज भी अपने अधिकारों से अपर चित है अपनी जिम्यदारियों से भी अपरचित है चुकि वो सिर्फ एक पवित्र गरंथ की तरह समिधान को जानता है लेकिन उसे वो पढ़ता नहीं है उसे प्रहाय रिजाता है इसलिए यह मैं समझता हूँ इस पर भारत सरकार या अन्य जो समधी संस्थाए है इस पर गौर्प करें चिंतन करें और या सुनशित करें कि प्रतेएग घर में भारत के प्रतेएग नागिरिक वो समिधान की एक प्रती उपलब कराई जाएगी उससे क्या होगा वह परिवार उसके अभी भावत अपने बच्चों को भी समिधान की जानकारे दे पाएंगे जिस प्रकार घर-घर में गीता रखने की बात की जाती है पवित्र गीता की चर्चा की जाती है उसी प्रकार अगर हम अपने समिधान को बवितर गीता के समान मानते हैं उसके सब कछ मानते हैं तो फिर समिधान की प्रति भी घर गर भी हो यह जिमेदारी भारत सरकार की है और यह यह अनुखा प्रियोग होगा इसका लाब ना किवल आम जिन्दा को मिलेगी बलकि स्वें सरकार को भी चुकि भारत का प्रतेक नागरी देश समाज के प्रति अपनी समिधानिक जिवदारियों की जानकारी से भी प्रचित उपाएगा और उस दिसा में वो निश्चे ही आगे बढ़ेगा या हमारी सब्वि लोकतंत्र भारत में इसकी शुरुवात होनी चाहिए मैं पुरह आग्रक करूंगा भारत सरकार सों सब्मनित एजंसियों से कि इस दिशा में कदम उठाए सकारात्म कदम उठाए और कम से कम अगले गंटर्ण दीवस के पुर्व या उसके पुर्व सतंत्रा दीवस के पुर ही समिधान के एक परती परते घर में हो जा दीजाए यह बहुत ही सुलव में बहुत आसान है लेकिन यह एक राश्ट्य दाइतों के रूप में भारत सरकार को संकार करना पड़ेगा और इसके बाद फिर आने वाले दिनों में हम विश्लेशन कर पाएंगे कि हमें समिधान प्रदत अथिकार मिले या नहीं मिले या भारत का नागरे देश समाज के परती अपनी समिधानिक जीवेदारी निवा रहा है या नहीं निवा रहा है आज के दिन आज गंदर दिवस्री ने इस बात का संकल्पने इस बात का श्रपत ले और यह बहुत बड़ी चनोती भारत सरकार को भी है समधित एजंसियों के इसे क्रियानमीत करने के दिशामें तरकाल कदम उठाएं मुझे आज चर्जे के आज तक इस पर विचार क्यों नहीं किया गया खैल देर सही सही अगर अभी भी भारत सकार इस दिशामें कदम उठाकर भारत के प्रत्यक नागिने को समधाल की एक एक प्रत्य उप्रत कराती है तो यह एक पहुंद बड़ा क इसके कदम होगा भारतिस सम्विधान में वर्नित उन शब्दों के प्रति आदों और सबान पर गट करने का उन जीमिदारियों के प्रति अपनले करतापर निवहानेrail का और उन वादों के प्रति समंधित ऑजनसी और सरकार को जनता के साथ नयाय करने का जब तक इसकी जानकारी आम लोगों को नहीं होगी, इसका लाव सत्त से चुड़ी लोगों का एक वर उठाता रहेगा और जमा करेंगे, ऐसा ही होता है, बातें बड़ी-बड़ी होती नहीं, बड़ी-बड़ी भासन, बड़ी-बड़ी लेक जबता के वीच आते रहें, भार जंतांत्री भारत की, लेकिंग, जैसे मैंने कहा, कि महात्मा गांधी के सरोदे के आदर्शों की को प्राप करने की दिशान में कदम उठाना जरूनी है, हमारी मानिया, राश्पती, द्रौपती बुरु में भी इस बात को चिन्हित किया, कल अपने राश्विलाम सब उधर है, गरीब बंचित वर्ग की विशे में सोचा जाना जोगी है, क्योंकि उन कड़वे तक्थियों को सामने रख करके कारश्प्र मराने होंगे और प्रियानवित करना होगा, जो हमें बार-बार विथित करती है, पिड़ा दे दिर्दे में, भारत आगे बढ़ा, भारत ब्यक्ति भी इसी भालत में बहुत है, यह वियोदा भास क्यों, तो यह जो आरोफ प्लगते रहते हैं कि हम प्रगती तो कर रहे हैं, लेकिन हमारे सारी उजनाओं का लाब एक सिमी छोटे वर्ग को मिलता है, विशाल वंचित वर्ग को नहीं, यह आरोफ पिछी सरकारों प पर भी लग रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, इस से पता लगता कि कहीं न कहीं, शास्की अस्तर पर जन्हित में तैयार योजनाओं के क्रियानन के परती लापरवाही बरती जा रही है, या उसमें भरस्टाचार का प्रवेश हो चुका है, उस पर अंकुस जरूरी है, फि देर सही सही हम इस प्रकार के कदम उठाएं, कि हमारे जो करूर वंचित लोग है, जिने मुत भोजर कहुचाने का श्री स्रकार लेती है, वैसा उसर नहीं आए, आम जन तर आम लोग इतने आज निभर बन जाए, कि उन्हें किसी के सामने हाथ फैलाने के आफशक तर नहीं कि कर दो कि दो आए